दोस्तो आज की सीडियो में हम बात करने जारा है यूटूब एप में जो सरच डिस्ट्री होती है उसे कैसे डिलीट करें ठीक दोस्तो कैसे डिलीट करें इस वीडीयो को सुरू से लेके लासत तक देखते रहे हैं क्योंकि वीडियो काफी अच्छी होने वाली है अगर आप ये करने आए हो तो दोस्तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं तो चली दोस्तों आपको YouTube अपको ओपिन कर लिना हो इस तरीके से YouTube अपको जैसे आप ओपिन करोगे यहां पे आपको सर्च का एक आइकन आ जाता है यहां पे आपको किलिक करना है तो यहां पर देख सकते हैं नजर आ रही होगी आपको अब इसे कैसे हटाना है तो हाई यहां से बैक चलते हैं बैक चलने के वाद यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके का इंटरफेस नजार आएगा यहां पर आपको अपने लोगों पर किलिक करना है ठीक है यहां पे आपको right inside में logo नजर आएगा और किलिक करके यहां पे आ जाना है ठीक है यहां पे आपको नीचे option मिल जाता है बिलकुल last में setting का यहां पे आपको इस तरीके से टैप कर देना है टैप करने का और simple से आपको उपर general, autoplay, download watch on tv यहां पे नीचे option आपको मिल जाता है history and privacy जैसे कि मैं आपको यहां दिखा देता हूं यह बाला ठीक है इस तरीके से option मिल जाता है यहां पे आपको इस तरीके से टैप कर देना होगा और यहां पे आपको दो option मिल जाते हैं जैसा कि मैं आपको यहां दिखा देता हूं clear watch history यहां पे एक होगा clear search history ठीक है तो यहां पे इस तरीके से हटा देना है ठीक है जैसे कि यहां पर यह हो गया है यहां सर्च हिस्ट्री क्लियर्ड यहां पर आपको इस तरीके से बापस चले जाना है जैसे कि हम यहां पर आ रहे हैं इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकि आपके लिए तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ जय हिंजय भारत बंद महतरम